राइजिंग सन्स अकेडमी में आपका स्वागत है।
प्रस्तुत है कक्षा एक की हिंदी की पाठ्य पुस्तक रिमझिम भाग एक का चौथा पाठ।
पत्ते ही पत्ते, पृष्ठ 25 से 30 तक। पृष्ठ 25, पाठ चार, पत्ते ही पत्ते। रचनाकार वर्षा सहस्रबुद्धे। त प ए।
दीदी बोली,
मैं पाँच तक गिनूँगी। गिनती शुरू करने से पहले तुम लोग गोला बनाकर बैठ जाओ। एक, दो, तीन, चार। पाँच बोलने से पहले ही मैं दौड़ी और और धड़ाम से बैठ गई। पृष्ठ छब्बीस।
उधर दीदी ने गिनती पूरी की और इधर हम सब गोला बनाकर बैठ गए।
पृष्ठ सत्ताईस। आज दीदी पत्ते लेकर आई थी।
कितने सारे पत्ते, तरह तरह के पत्ते।
हम्म, हमने पत्तों को अच्छे से देखा। कुछ पत्ते लंबे थे तो कुछ गोल थे, एकदम गोल। कुछ छोटे, कुछ बड़े। पृष्ठ अट्ठाईस।
एक था लाल,
एक पत्ता पीला और कत्थई रंग का था।
एक पत्ते पर नसें दिख रही थीं।
एक पत्ता कतरीला था।
एक पत्ते का डंठल एकदम सीधा था।
एक पत्ता झालर वाला था। पृष्ठ उनतीस। हमने पत्तों को छूकर देखा
कोई पत्ता एक तरफ़ से मुलायम था
तो दूसरी तरफ़ से खुरदरा।
तो कुछ पत्ते बंधनवार जैसे लग रहे थे।
पृष्ठ तीस। अभ्यास। अब करने की बारी।
बगीचे में जाओ, पत्ते देखो, उन्हें हल्के से हाथ लगाओ। कैसा लगा? आपस में बातें करो। अपने आसपास से तरह-तरह की पत्तियाँ इकट्ठी करो। इन पत्तियों को कागज़ पर चिपकाओ। पत्तियों के चित्र भी बनाओ।
पृष्ठ इकतीस। पत्ते का पटाखा।
सामान, एक पत्ता बनाने का तरीका, एक पत्ते को अपने हाथ की थोड़ी खुली मुट्ठी पर रखो। अब दूसरी हथेली से कसकर पत्ते पर वार करो। तुम्हें एक गुब्बारे के फटने जैसी आवाज़ सुनाई देगी।
जानो।
पत्ते को मारने की बजाय उसमें अपनी उंगली घुसाकर छेद बना दो। अब हाथ से वार करो। क्या पटाखे जैसी आवाज़ आई?
पृष्ठ 31 और 32। चित्र, बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ।
यहाँ इस चित्र में प्राथमिक विद्यालय का छुट्टी का समय दिखाया गया है। सभी बच्चे अपने घर की तरफ़ जा रहे हैं। कुछ बच्चे बस से जाने लगे हैं तो कुछ बच्चे पैदल ही घर को चल रहे हैं। कुछ बच्चे साइकिल का इस्तेमाल कर रहे हैं तो कुछ बच्चे रिक्शे का। कुछ बच्चों के माता-पिता उन्हें लेने आए हैं। वहीं कुछ बच्चे अपने छोटे भाई-बहनों को उनका हाथ पकड़कर घर की तरफ़ ले जा रहे हैं। वहीं पास में चित्र में बस स्टॉप भी दिखाया गया है, जिसमें कुछ आने जाने वाले लोग बस का इंतज़ार कर रहे हैं। वहीं विद्यालय के अंदर अभी भी कुछ बच्चे बचे हैं, जो आराम से बातचीत करते हुए गेट से बाहर आ रहे हैं। साथ ही शिक्षकों की बच्चों पर नज़र है। वो ध्यान रख रहे हैं कि कोई भी बच्चा कक्षा में छूट ना जाए।
इस समय स्कूल में क्या हो रहा है? बच्चे क्या-क्या कर रहे हैं? स्कूल के बाहर कौन-कौन सी गाड़ियाँ हैं? बच्चे घर कैसे जा रहे हैं?
पृष्ठ चौंतीस। घर कैसे जाओगी? ब, श, स, उ। यहाँ पर यातायात के कुछ साधन दिखाए गए हैं और लिखा है, मैं रिक्त स्थान जाती हूँ।
और यहाँ चित्र भी बने हैं, जिनमें रिक्शा, साइकिल और बस दिखाए गए हैं।
तुमने इनमें से किसकी सवारी की है? सही जगह पर हाँ या नहीं का निशान लगाओ।
सवारी रिक्शा। मैंने सवारी की है रिक्त स्थान। मैंने सवारी नहीं की है रिक्त स्थान।
सवारी बस। मैंने सवारी की है रिक्त स्थान। मैंने सवारी नहीं की है रिक्त स्थान।
सवारी रेलगाड़ी। मैंने सवारी की है रिक्त स्थान। मैंने सवारी नहीं की है रिक्त स्थान।
बैलगाड़ी। मैंने सवारी की है रिक्त स्थान। मैंने सवारी नहीं की है रिक्त स्थान।
सवारी साइकिल। मैंने सवारी की है रिक्त स्थान। मैंने सवारी नहीं की है रिक्त स्थान।
ऊँट। मैंने सवारी की है रिक्त स्थान। मैंने सवारी नहीं की है रिक्त स्थान।
सवारी स्कूटर। मैंने सवारी की है रिक्त स्थान। मैंने सवारी नहीं की है रिक्त स्थान।
भैंस। मैंने सवारी की है रिक्त स्थान। मैंने सवारी नहीं की है रिक्त स्थान।
पृष्ठ पैंतीस।
तुम कैसे जाते हो? एक दादी के घर रिक्त स्थान।
दो सिनेमा देखने रिक्त स्थान।
तीन स्कूल रिक्त स्थान।
चार हाट बाजार रिक्त स्थान।
बताओ। सवारी रेलगाड़ी। टिकट लगेगा रिक्त स्थान। पैसा लगेगा रिक्त स्थान। मुफ़्त रिक्त स्थान।
सवारी भैंस टिकट लगेगा रिक्त स्थान। पैसा लगेगा रिक्त स्थान। मुफ़्त रिक्त स्थान।
सवारी रिक्शा। टिकट लगेगा रिक्त स्थान। पैसा लगेगा रिक्त स्थान। मुफ़्त रिक्त स्थान।
सवारी साइकिल टिकट लगेगा रिक्त स्थान। पैसा लगेगा रिक्त स्थान। मुफ़्त रिक्त स्थान।
सवारी ऊँट। टिकट लगेगा रिक्त स्थान। पैसा लगेगा रिक्त स्थान। मुफ़्त रिक्त स्थान।
सवारी बैलगाड़ी टिकट लगेगा रिक्त स्थान। पैसा लगेगा रिक्त स्थान। मुफ़्त रिक्त स्थान।
सवारी बस। टिकट लगेगा रिक्त स्थान। पैसा लगेगा रिक्त स्थान। मुफ़्त रिक्त स्थान।
सवारी गोदी टिकट लगेगा, रिक्त स्थान। पैसा लगेगा, रिक्त स्थान। मुफ़्त, रिक्त स्थान।
पृष्ठ छत्तीस और सैंतीस। चित्र।
यहाँ चित्र में एक गाँव का दृश्य है। एक खेत दिखाया गया है, दूर पहाड़ भी दिख रहे हैं। बिजली की लाइन भी जा रही है और इधर खेतों पर किसान काम कर रहे हैं, जिनमें कुछ महिलाएँ भी हैं। इधर एक किसान ट्रैक्टर चला रहा है, एक गाय भी खड़ी है। पास ही एक झोपड़ी बनी है और एक हैंडपंप से बच्चा पानी निकाल रहा है। इधर कुछ बच्चे खेल भी रहे हैं और एक किसान सिर पर गठरी में कुछ बांधे ले जा भी रहा है। पास ही एक तालाब है जिससे छोटी नहरों के ज़रिए पानी खेतों तक पहुँचाया गया है और कुछ किसान फ़सल काट रहे हैं।
यदि तुम इस खेत से गुजरो तो रास्ते में तुम्हें क्या-क्या देखने को मिलेगा?
पृष्ठ अड़तीस। नीचे क्या, ऊपर क्या?
गन्ना ज़मीन के ऊपर उगता है और मूली नीचे। सही जगह पर कुछ और चीज़ों के चित्र बनाओ।
ज़मीन के नीचे उगने वाली चीज़ों को ज़मीन के नीचे वाले हिस्से में और ऊपर उगने वाली चीज़ों को ऊपर वाले हिस्से में बन।
पृष्ठ उनतालीस। बूझो मेरा रंग। ख, ध, फ, व।
यहाँ सुहानी पूछ रही है,
बैंगन किस रंग का?
यहाँ कुछ चित्र दिए गए हैं और कुछ रंगों के भी नाम हैं। चित्र हैं धनिया, टमाटर, खीरा, प्याज, आलू, बैंगन, मूंगफली, मकई, पालक, गाजर, धान, चावल, बोड़ा और अदरक और रंग हैं लाल, हरा, बैंगनी, पीला, नीला और काला। वहीं पास खड़ी सुहानी पूछ रही है
बैंगन किस रंग का?
हम्म।
बैंगन बैंगनी रंग का और बैंगन जाएगा बैंगनी के नीचे। इसी तरह से यहाँ पर बाकियों को भी इन रंगों के नीचे लिखिए।
पृष्ठ चालीस और इकतालीस। चित्र पहेली, हाट का खेल, पासा।
यहाँ पर पासे का खेल दिया गया है, जिसमें एक से लेकर बीस तक खाने हैं। इनमें बच्चों को गिनती सिखाई जाती है, साथ ही साथ बहुत सारी चीजें बताई जाती हैं। पासे को फेंका जाता है और जैसे जो संख्या आती है उस हिसाब से गोटियों को चला जाता है। इस पासे के खेल में पहला खाना स्वागत का है, यहाँ से शुरू करना है। इसी तरह क्रम से आगे बढ़ते हुए दूसरा खाना पैसों का है, तीसरा खाली है, चौथा जाओ मिठाई खाओ वाला खाना है, पांचवा खाली है, छठा पैसा नहीं है पैसा लाओ वाला खाना है, सातवां खाली है, आठवें पर एक चित्र बना है जिसमें एक आदमी कुछ खा रहा है। नवां खाना निशानेबाजी जीत गए, एक बार और बारी लो का है। दसवां खाना पुलिस चौकी का है। ग्यारहवां खाना बारह पर जाओ का है। बारहवां खाना गोटी वापस आने का है। इसमें एक दुखी चेहरा दिया गया है। तेरहवां खाना गुब्बारा खरीदो का है। चौदहवां खाना खाली है। पंद्रहवें खाने में बहुत सारे गुब्बारे बने हैं। सोलहवां रिक्त है। सत्रहवां खाना खो गए पुलिस वाले के पास जाओ है। अठारहवां खाना खाली है। उन्नीसवां खाना गेट बंद है, दो बारी छोड़ो है। बीसवां खाना हुर्रे जीत गए हैं।
माचिस की तीन खाली डिब्बियों को एक के ऊपर एक रखते हुए आपस में चिपका लें। उस पर रंगीन कागज़ चिपकाकर छह तक गिनती लिखें। पासा तैयार है।
इसी के साथ रिमझिम भाग एक का चौथा पाठ यहाँ समाप्त हुआ।
आप सभी को हमारा यह वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।